सो, आप लोग का एग्जाम अगर आप लोग इंडिया से दे रहे हैं तो आप लोग का एग्जाम होगा फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में, ठीक है। फर्स्ट या तो आप लोग का एग्जाम होगा फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर अगर आप लोग आई आई से दे रहे हैं तो, और अगर मान लो आप लोग I F O A से दे रहे हैं तो आप लोग का जो एग्जाम होगा that will be in seventeenth and twentieth का डेट I guess, yes, सत्रह और बीस का डेट है। देखो, being very honest, C S one में फेल होने के लिए बच्चे को टैलेंट चाहिए। अगर कोई बच्चा एकदम ही कुछ नहीं पढ़ा है, उसको कोई चीज समझ में ही नहीं आ रही कि चैप्टर में क्या हो रहा है, तभी कोई बच्चा सी एस वन में फेल हो सकता है। इसको सबसे बेसिक पेपर माना जाता है, सिलेबस भी बहुत कंफाइंड है, ठीक है। एंड आप लोग को जिस तरीके से कराया गया है, मतलब उसके बाद it really needs some talent to fail in the examination. Okay, so what you all need to do now is, अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग आई आई का बात करें तो रफली टेन डेज बचा हुआ है, तो इस टेन डेज में आप लोगों को खाली आई आई का पेपर्स करना चाहिए और कॉपी रिवाइज करना चाहिए, ठीक है। और जो हमारा कंपाइलर है उसमें जो आपके मार्क्स सम्स है वो आप लोगों को करने चाहिए। आई आई का लास्ट टेन टर्म्स का पेपर करना is very important. जो लोग भी आई आई से दे रहे हैं, अगर आप लोग आई आई का लास्ट टेन टर्म्स का पेपर नहीं कर रहे हैं तो मतलब आप लोगों को कहीं ना कहीं एग्जाम में दिक्कत आएगा ही आएगा, because उस पैटर्न में ढलने में आप लोग को टाइम लगेगा कि किस पैटर्न में एग्जाम पूछ रहा है, एग्जाम का क्वेश्चन आ रहा है। एंड ये मैं उन लोगों को भी बोल रहा हूं जो लोग I F O A से दे रहे हैं and they are done with the whole syllabus, they can also try out last four to five terms of I I papers. Okay, so you will get to know that yes, इसमें भी हल्के डिफिकल्ट क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो now you have lots of time, at least you can practice around four to five I I papers to boost your confidence that you have practiced difficult level sums as well. Okay, मेरा वॉइस आ रहा है तुम लोग को बीच में, मैंने पूरा clear. Now talking about I F O A exam, ठीक है, तो I F O A में हम लोग को क्या करना चाहिए, देखो अभी सिर्फ हम लोग के पास बहुत टाइम है, रफली आप लोग मान के चलिए बीस दिन के बाद आसपास का तो टाइम है ही, तो पूरा अच्छे से कॉपी को पढ़ना, ठीक है, पूरा अच्छे से कॉपी को पढ़ना, एक एक्स असाइनमेंट्स बोल के होगा उसको करना, ठीक है। कंपाइलर एक बार पूरा अच्छे से गो थ्रू करना। अगर आप लोग के पास में अच्छा खासा टाइम है तो आप लोग मैट पूरा गो थ्रू कर सकते हो। अब जब आप लोग मैट पढ़ोगे ना, तो मैट पढ़ोगे तो उसके अंदर में भी क्वेश्चंस है, आर के कोड्स वगैरह है, एंड एक बैक क्वेश्चन है, ठीक है। लाइक हमने भी मैट पढ़ा है तो ज्यादा टाइम नहीं लगता मैट पढ़ने में, because almost सब चीज कराया हुआ ही है, ठीक है। कुछ बेसिक डेफिनेशंस वगैरह होंगे, कुछ अलग टाइप के सम्स होंगे। तो अगर आप एक दिन मान लो मैट लेके बैठते हो तो चार पांच चैप्टर का मैट कवर करना कोई बड़ा चीज नहीं है। Okay, and at the back you will see there are some questions. So what you can do is you can do exam style questions. देखो मान लो दस तो क्वेश्चन पढ़ा, उसमें पढ़ के चार तुम लोग को ऐसे ही लगेगा कि हाँ भाई ये तो मेरा हो जाएगा। अगर तुम लोग मान लो दस क्वेश्चन पढ़ता है तो दस में तुम लोग को चार तो ऐसे ही लगेगा हाँ मेरा हो जाएगा, बिना देखे ही बोलेगा हाँ मेरा हो जाएगा। तो उसके बाद सोल्यूशन के थ्रू गो थ्रू कर लिया, सोल्यूशन देखा उसका गो थ्रू कर लिया। <coughs> उसके बाद में तुम लोग क्या कर सकते हैं, अब जैसे मान लो कुछ कुछ देख के लग रहा है नहीं यार ये तो हमको प्रैक्टिस करना चाहिए, तो उसको पूरा बढ़िया से एकदम पूरा बना लिया, उसको पूरा बढ़िया से एकदम पूरा प्रैक्टिस कर लिया, ठीक है। अब जैसे मान लो हमने मॉक्स डाल रखे हैं, तो छह मॉक्स हमने अभी डाल दिए हैं और तीन चार मैं और डालूंगा। छह मॉक्स हमने डाल दिए हैं, तीन पेपर ए के तीन पेपर बी के, वो आप लोग को तो देना ही देना है। एंड डेली एक मॉक दीजिए, तो क्या आपको आपका पेपर चेक होके भी मिल जाएगा, तो आपको आपकी गलतियां समझ में आ जाएंगी कि आपका कहां कहां पर मिस्टेक हो रहा है, ठीक है। तो मॉक जब तक नहीं देंगे तब तक आप उस टाइम में नहीं रह पाएंगे, आप उस तरीके से सोच नहीं पाएंगे। सर और क्या रोड ब्लॉक हो सकता है हमारे एग्जाम में? एमएस वर्ड। बहुत लोग अगर अभी तक प्रैक्टिस नहीं स्टार्ट की एमएस वर्ड का तो स्टार्ट करिए एमएस वर्ड का practice, because typing this statistical thing will not be that easy in M S Word. You need to get your hands on that, ठीक है। तो अब क्या करिए, आप कोई भी ऐसा सम को आप लोग कॉपी में करिए ही मत। शुरू शुरू में लगेगा यार मैं क्या टाइम वेस्ट कर रही हूँ या फिर क्या टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, बट वो धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा, आपका माइंडसेट उस तरीके से वर्क करने लग जाएगा, ठीक है। नहीं तो एग्जाम में पहले कॉपी में करेंगे फिर आपका आप उसमें जाएंगे, तो वो चीज क्या बहुत गंदा लगता है, तो आपके पास उतना टाइम भी नहीं बचेगा टुवर्ड्स the end और आप स्ट्रगल करोगे बिटवीन the both. तो best thing that you can do is आप एमएस वर्ड को पूरा एकदम अच्छे से प्रैक्टिस करिए। जितना भी सारा क्वेश्चन आप उसको एमएस वर्ड पे बनाइए, मिनिमम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट आप एमएस वर्ड पे बनाइए, तो आपको लगेगा हाँ भाई अब मेरा एमएस वर्ड भी ठीक चल रहा है, मेरा एमएस वर्ड भी बहुत बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस हो रहा है।
ठीक है, C S one में आप लोग और क्या कर सकते हो, जितना भी हो सकता है नए टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो। मतलब C S one में क्या है ना, आप लोग को देखो टेबल बुक का अच्छा यूज आना चाहिए, ठीक है। Getting to know the basics is very important. जो हमने समराइजिंग डेटा किया, पॉइजन प्रोसेस किया, ठीक है, we have done random number simulation. Basically booklet one is very important. Free का मार्क्स है, फ्री का मार्क्स है, ठीक है। You can not leave topics like central limit theorem और confidence intervals and hypothesis testing. These are very easy topics. Chapter मतलब आप जब तक मैक्सिमम लाइक्लीहुड एस्टिमेशन पढ़ते हो तब तक आपको लगता है यार ये क्या चल रहा है, but once you start that confidence intervals, that only gives you the confidence that yes you can pass, because the topic is not at all difficult. There are few formulas, आपने इतने सारे sums कर लिया, अब आपको वो चीज पूरे दिमाग में चला गया होगा, तो वहां पर क्या आप लोग अपना मार्क्स स्कोर कर सकते हो। The new chapters which have been introduced, G L M and your uh, booklet seven, which is your Bayesian and uh, like E B C T and everything. You need to focus on those chapters. अगर आपको एग्जाम में फुल ऑन फुल स्कोर करना है, कोई ऐसा बच्चा यहाँ पर है जिसका हिडन डिजायर है कि यार मेरे को तो बहुत अच्छे तरीके से स्कोर करना है, practice joint distribution and conditional expectation. उस टॉपिक से बड़े बड़े क्वेश्चन उभर के आ रहे हैं। आप लोग देखिए लास्ट तीन चार टर्म का पेपर, बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन उभर के आ रहे हैं एंड थोड़े डिफिकल्ट भी है। कुछ कुछ पार्ट्स आपसे बनेंगे, कुछ कुछ पार्ट्स आपसे नहीं बनेंगे, ठीक है। कॉन्वोल्यूशन अभी तक इतिहास में एक से दो बार आया है, मैंने उसको भी करा दिया। तो क्या है कि कवरेज के लेकर कोई टेंशन नहीं है। अभी जितना हो सके नया नया चीज आप लोग कर सकते हो, because syllabus पूरा खत्म हो गया है। मैथ को पूरा पढ़िए, मैथ के क्वेश्चंस करिए, मैथ के अंदर जो आर के कोड्स है उसको देखिए। आपको पता है अभी ये बीस दिन आप जितना अच्छा से पढ़ेंगे ना, आपको सी एस टू में उतना ही कम डिफिकल्टी होगा। सी एस वन का आर में जितना कॉन्फिडेंस आएगा, सी एस टू के आर में उतना ही आपको डिफिकल्टी नहीं होगा और आपको उतना कॉन्फिडेंस आएगा। ये आपका फर्स्ट पेपर होगा या फिर आपका सेकंड पेपर होगा, आपको आगे के पेपर्स में उतना ही कॉन्फिडेंस आएगा। आज आपका बीस तारीख को एग्जाम खत्म होगा तो आप एक डिलेमा में नहीं रहना चाहिए कि यार मेरा क्लियर होगा कि नहीं होगा। अगर आपका मान लीजिए सितंबर फर्स्ट वीक में एग्जाम खत्म होता है आई आई से, there should be no dilemma in C S one कि यार मेरा एग्जाम क्लियर होगा कि मेरा exam clear, there should not be the thing. मेरे को नेक्स्ट वीक से स्टार्ट करना है, because either it's your first paper then you will be appearing for C M one, or it's your second paper then you will be appearing for C S two or C M two, whatever. Okay, so definitely those papers need some more attention than C S one. I'm not saying that it is very easy, but yes, there is no like uh, for getting sixty-five to seventy in C S one is not that difficult. You need to play tactfully.
You need to get the basics correct. Okay, like these all basic distributions, जो हमारा probability distributions वाला था, you will get some, like almost you will get around ten to fifteen marks of sum from those areas where you just need to apply the distribution. Again, chapters eleven and twelve are very easy. Particularly मेरे को वो portion बहुत easy लगता है क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं करना होता है, पांच से छह पार्ट्स रहते हैं, आपको बस खाली फॉर्मूला अप्लाई करना है। पर्टिकुलरली मैं आपको बोल रहा हूँ उस पोर्शन में आपको दिमाग ही नहीं लगाना है। आपकी बार कुछ एकदम तड़कता भड़कता दे दिया तो बात अलग है, बट सारे चैप्टर्स में तड़कता भड़कता नहीं देगा। Try to understand. मेरे एग्जाम में मैंने आई आई से दिया था एंड I wasn't scared कि यार आई आई से दे रहा हूँ, पासिंग रिजल्ट कैसा होगा, क्या है। Okay, I appeared in September two thousand fifteen, October October two thousand fifteen. तो उस समय उसके पहले एक टर्म में जीरो परसेंट रिजल्ट भी हुआ था सी टी थ्री में, तो क्या हुआ, ऐसा कोई बात नहीं है। मैं तो पेपर देख के ये घबरा रहा था कि भाई इतना इजी पेपर देख कैसे सकता है सी टी थ्री का, पूरे पेपर में सेंट्रल लिमिट थ्योरम भर दिया था। तो you need to get जैसे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट, हाँ आप लोगों को डिफिकल्टी हो सकता है, हल्का फुल्का वो जो बेसियन का जो प्रोबेबिलिटी वाला पार्ट है उसमें हल्का वो लोग ट्विस्टेड चीज दे सकते हैं, ठीक है, चलो चार से पांच मार्क वहां हो गया। हो सकता है आप लोग को लाइक कोई ऐसा मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन वाले से कुछ एक अजीब सा कुछ बना के दे दे, ठीक है, जैसे लास्ट टाइम एक सम दिया था मशीन लर्निंग का सी एस टू में, तो एक बार में स्टूडेंट लोगों को क्रैक करने में उतना डिफिकल्टी हुआ था, but don't get much worried because वो वाला पार्ट पंद्रह से बीस नंबर तक ही सीमित रहेगा। You can get eighty on eighty on the portion which you know really well. Okay, studying for hundred and getting forty is, मैंने वो सभी लोग करता है कि पूरा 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 अच्छे से करके जाना है, वैसे नहीं होता है। कुछ कुछ ऐसा पार्ट्स रहता है जिसमें कोई भी क्वेश्चन आ जाए तुम अच्छे से कर पाओ। आज जनरेटिंग फंक्शन है, हमने देखा ही है कि जनरेटिंग फंक्शन से वो लोग किस तरीके से लाइक वो फिर काई स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं उसको, वो वाला जो पार्ट है that is that is my special part because that has been asked multiple times in the examination. Okay, so you need to just analyze last four to five terms of paper and which all formulas are not appearing in the examination. They they probably have got more fairer chance to appear in this term examination. Okay, and like ऐसा मत करना कि तुम्हारा word में प्रैक्टिस नहीं हो। So try to, word को मैं गिन ही नहीं रहा, वर्ड को मैं ये मान ही नहीं रहा कि आपको वर्ड में अलग से अब टाइम देना है। अब आप जो भी प्रैक्टिस कर रहे हो आपको एम एस वर्ड में ही करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार मैं एम एस वर्ड के लिए भी टाइम निकालना है, एम एस वर्ड के लिए टाइम नहीं निकालना, आप जो प्रैक्टिस करो एम एस वर्ड पे करो। And get into the flow. Like आप आपका मान लो जिस टाइम पे एग्जाम है, आपका जिस टाइम पे एग्जाम है उस टाइम पे कोई स्लीप वगैरह कुछ नहीं होना चाहिए। आपका मान लो अगर दो से पांच एग्जाम है तो उस टाइम पे you should be the most attentive. बीस इक्कीस दिन आप उसी रूटीन को फॉलो करोगे तब जाके क्या है कि वो आपका शेड्यूल में बैठेगा। अगर आप उस दिन सो रहे हो तो आपको उस दिन भी नींद आएगा, उस टाइम पे अगर आप सो रहे हो तो।
अभी से एकदम बाहर का खाना बंद कर दो, ऑयली फूड एकदम अवॉइड करो। लाइक मेरे जब सीए फाइनल्स थे मैं उस समय कुछ भी बाहर का नहीं खाता था, I was totally at home for three months. अभी एकदम घर में लॉक हो जाओ, now it's a lockdown for you, मतलब एकदम अभी बाहर बाहर बिल्कुल नहीं जाना है। एग्जाम के बाद आप लोग को जो करना है करिए, but now is the time कि आप लोग एकदम पूरा अच्छे तरीके से घर पे रह के पढ़ो and don't worry about anything. यार क्या होगा, this my first exam, इतना पढ़ाई किया। Trust me, thousands appear and thousands clear every term, every attempt. कोई ऐसा आ, बहुत ही डिफिकल्ट सा जॉब नहीं है, बहुत ही नॉर्मल सा जॉब है। डिफिकल्ट क्या होता है बताऊं, इस कोर्स में कंसिस्टेंटली पेपर्स क्लियर करना is difficult. Okay, after reaching a point where you have done ten or twelve papers and then clearing the next will be really difficult for you. But अभी शुरू में कोई डिफिकल्टी भी नहीं है, जितना पोर्शंस कराया उसको एकदम अच्छे तरीके से रिवाइज करिए। आपको एटी टू नाइंटी मार्क्स का तो हमारे कॉमन उसी से मिलेगा, ठीक है। और आप मैट वगैरह पढ़िए, आपको कोई भी डाउट वगैरह हो तो आप बोलिए, ठीक है। कॉपी को एकदम पूरा चाट जाओ अच्छे से। ऐसा कभी मत सोचना कि ओपन बुक एग्जाम है तो I will get the time to refer. Whenever you are opening your copy, you are losing out some marks indirectly because you will not be able to complete the paper. It should be totally mechanical in the exam. You will not get time. कोई ना कोई एक दो समय ऐसा आएगा जो आपका टाइम खाएगा, तो save time for those questions. Okay, आज जैसे मान लो E B C T है, तो E B C T में तो कुछ है ही नहीं, उसका फटाफट मॉडल जो भी आएगा बना के उसको कर देना। तो क्या है कि ये सब में अपने मार्क्स लूज नहीं कर सकते। तो इस तरीके से क्या आपको आपका प्लान करना है एंड मार्क्स वाइज स्टडी करिए। अगर मान लीजिए अभी आपको ऐसा एक टॉपिक है, जैसे मान लो वंशिका को लग रहा है कि यार मेरा जी एल एम बहुत वीक रह गया, तो अभी क्या है वो एक या फिर दो दिन जी एल एम में मैक्सिमम स्पेंड कर सकती है, क्योंकि जी एल एम आएगा तो मान लो दस से पंद्रह नंबर का आएगा ऑन एवरेज, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि तुम एक हफ्ता भी जी एल एम ही कर रहा है, तुम एकदम पूरा उसमें रिसर्च करने लग गया जी एल एम में, वैसे नहीं होता, वो सब एग्जाम के बाद करना। अभी क्या है, दो सौ नंबर का तुम लोग को एग्जाम देना है, सौ नंबर ए का और सौ नंबर बी का, तो every day you need to cover around ten to fifteen to twenty marks अगर आप I F O से दे रहे हो तो। और आई आई वालों को तो कुछ बोलना ही नहीं है, खाली आप लोग आई आई का पेपर्स को करिए और कॉपी और कंपाइलर को एकदम अच्छे से पढ़िए। मॉक्स प्लीज सब लोग दीजिएगा, मॉक्स सब लोग देंगे तो ही आप लोग अपने आप को एनालाइज कर पाएंगे कि क्या गलती हो रहा है। एग्जाम में एक बार पेन नहीं चलता डायरेक्टली, थोड़ा सा वैसे ट्रायल वायल होने से डर वर थोड़ा खत्म होता है, तो बहुत हेल्प करता है और आपको वैल्यूएशन करके आपके कॉपी का मिल रहा है, तो that is a very good point. Study marks wise अगर मान लो कोई टॉपिक तुमको लग रहा है कि यार ये दस से पंद्रह नंबर के लिए आएगा, तो उसको उतना ही टाइम देके पढ़ो, क्योंकि सारा चीज को पढ़ना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार तुमको लग रहा है कि कॉन्फिडेंस इंटरवल और हाइपोथेसिस टेस्टिंग में तो कुछ भी आ जाएगा, मैं कर लूंगा या फिर कर लूंगी, तो उसको तो मेरे को देखना ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्टीमेटली देखोगे वो जो करने जा रहा है वो भी नहीं हुआ और जो स्ट्रॉन्ग था उसको भी नॉर्मल में ले आए, तो ऐसा मत करना, उसको सबको इक्वल टाइम देना है। अभी हार्डली तुम लोग अब जो पढ़ोगे वो फाइनली पढ़ोगे, अभी हार्डली एक टॉपिक को तुम लोग दो से तीन दिन से ज्यादा दे सकते हो।
आज जैसे मान लो तुम्हारा वो जो कोरिलेशन रिग्रेशन वाले चैप्टर्स है उसको तुमने दो से तीन दिन दे दिए, फिर तुम्हारा मतलब कॉन्फिडेंस इंटरवल हाइपोथेसिस उसको दो से तीन दिन दे दिए, तुम्हारा मैक्सिमम लाइकलीहुड, सेंट्रल लिमिट और तुम्हारा जो डेफिनेशन वाला सैम्पलिंग वाला जो था उन तीनों को मिला के दो से तीन। तो इस तरीके से you should divide your time. Basics को टाइम देना है, समराइजिंग डेटा को टाइम देना है, ठीक है। तो इस तरीके से करो ताकि पूरा पोर्शन अच्छे से रिवाइज हो। एक्स असाइनमेंट में कितना टाइम लगता है, देख के लग रहा होगा पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन है, दो दिन में मैक्सिमम पांचों का पांचों हो जाएगा, पांच तो होगा I guess, दो दिन लगता नहीं है, डेढ़ से दो दिन में सारा हो जाता है, ठीक है। और कभी भी अगर बनाने बैठते हो ना, पीछे से बनाया करो, मतलब जैसे उसमें अगर तुम एक्सरसाइजमेंट देखोगे तो उसमें क्या नियम है, शुरू शुरू में छोटे छोटे क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, फिर लास्ट में के बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं। तो हम लोग पहले शुरू शुरू कर लेते हैं, जैसे ही आठ नौ तक आते हैं फिर सारा दम खत्म हो जाता है। तो लास्ट से स्टार्ट करोगे तो क्या होगा, पहले बड़ा बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा फ्रेश माइंड में, ठीक है, उसके छोटे छोटे क्वेश्चन करने में दम नहीं लगेगा। तो उस तरीके से क्या है, actually that is a test only ना, वो आपका सौ नंबर है, फिर I guess पचास नंबर अस्सी नंबर का टेस्ट ही है, तो वो आपको हार्डली दो से ढाई घंटा लगना चाहिए। उसको पूरा मॉक की तरह दो, चेक करो क्या गलती हो रहा है, and then move on to the next assignment. That is how you revise the whole curriculum in two days. तो ये सब क्या छोटा छोटा चीज है, उसको एकदम अच्छे से माइंड में रख के पढ़िए, ठीक है। But for C S one don't get scared at all, ठीक है। There is a very extensive coverage and still like there are some changes in the curriculum, and वो जो थ्योरी वाला जो चैप्टर है उसको एकदम पूरा बढ़िया से पढ़िए, ठीक है। उसका मैं क्वेश्चन आंसर का ना पी डी एफ आप लोगों को दे दूंगा, ठीक है। We have ordered some latest materials, so like उसका एक क्वेश्चन आंसर का पी डी एफ मैं बना के आपको दे दूंगा। Give me some time, like three four days का टाइम, तो वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। सो, वो चीज है। यस रितिका बोलो।
सर वो थ्योरी वाला कौन सा चैप्टर है, मतलब ड्राइव में कहाँ है वो?
मैंने दिया है ना ड्राइव पे तो अपडेटेड होगा ना वो वाला, सी एस वन का ड्राइव पे तो अपडेटेड हो गया थ्योरी चैप्टर, ठीक है। वो मैं ड्राइव पे आज मार्क करवा दूंगा, ठीक है, ग्रुप में लिंक भी शेयर करवा दूंगा,
हाँ ठीक है सर।
हाँ ठीक है। Thank you all of you. And अभी हम लोग एक और क्लास करेंगे लाइक uh, दो दिन के बाद में, लाइक कल परसों को करेंगे। उस दिन अगर कुछ भी मैं देखूंगा कुछ और एक्स्ट्रा टॉपिक करवाना है मेरे को तो मैं उस दिन वो वाला चीज करवा दूंगा, ठीक है। Thank you all of you. Yes Vanshika बोलो।
सर एक बार पॉइजन प्रोसेस थोड़ा सा ब्रीफ में करा देंगे।
पॉइजन प्रोसेस
हाँ।
आ, मतलब आ, उसका रिकॉर्डिंग सबको क्लियर नहीं हुआ?
नहीं सर।
अच्छा ठीक है, ठीक ठीक।